आज आप जिस शख्सियत को मिलने वाले हैं वे तारीफ के मोहताज नहीं। नाम है Govinda, एक बेहतरीन एक्टर जिनकी अनगिनत फिल्मों ने हमारा भरपूर मनोरंजन किया है। हाल ही में प्रदर्शित फिल्म लाइफ पार्टनर में इस बेहतरीन एक्टर ने एक बार फिर अपनी कला का भरपूर प्रदर्शन किया था। अब इंतजार है David Dhawan की नई फिल्म का जिसका नाम है Do Not Disturb. Thank you so much for joining us on our show Govinda ji, बहुत अच्छा लगा।
pleasure.
और सबसे पहले मैं शो शुरू करने से पहले आपको कहना चाहूँगा कि लाइफ पार्टनर में आपकी अदाकारी बेहतरीन थी, एक बार फिर आपने साबित किया।
शुक्रिया।
और ये मैं इस मंच पे कहना चाहता हूँ कि कुछ रोल्स ऐसे हैं जिन पे, जिनसे, जिनका जो सिर्फ आप ही निभा सकते हैं और उसका कोई मुकाबला नहीं।
मुझे ऐसा लगता है कि मैंने कभी मुकाबले की सोचा भी नहीं। जो जो आमद आती गई, दोस्ती में मैंने फिल्म की थी और मैं वो काम करता गया। मैं ये सोचता हूँ कि ये सभी चीज़ें जो हैं, ये सब कुल मिला के एक ही चीज़ की मोहताज होती हैं, जिसे हम कहते हैं उसकी कृपा, तो वो बरकरार रहनी चाहिए। बाकी मेरा यकीन जो है काम मिलने में और अच्छा काम करने में है। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है मेरे साथ। जब पॉलिटिक्स में मैं आ गया और आने के बाद में जब मैंने सोचा कि रियलाइज़ किया कि नहीं, मुझे मेरे जड़ से जुड़ा होना चाहिए, तो मुझे काम करना चाहिए फिल्म लाइन में, तो मैंने सोचा ठीक है, मैं कोई भी किरदार नहीं मिल जाएगा, करेक्टर मिल जाएगा, कुछ भी मिलेगा, काम मिलेगा तो मैं काम करूँगा, मेरे लिए वही सफलता है। मैंने कभी ये सोचा नहीं था कि मुझे रोमांटिक फिल्म मिलनी शुरू हो जाएंगी।
रियली?
कभी नहीं सोचा था। मैंने सोचा आप कहाँ से रो, रोमांटिक फिल्म कहाँ मिलेगी। पहले तो लोग यही सोचने लगते हैं कि पॉलिटिशियन हो गया आदमी तो वो तो श्रूड होगा ही। <laughs> उनके तौर तरीके सोच, लोगों की सोच बदल जाती है, भले पॉलिटिशियन ऐसा ना हो।
आपने ग्लोरियस इनिंग्स खेली और आज भी आप मैदान में डट के खड़े हैं। हाउ डू यू फील जब आप अपनी पीछे मुड़ के देखते हैं और अपने बॉडी ऑफ वर्क को देखते हैं? कई बेहतरीन फिल्मों का आप अहम हिस्सा रहे हैं।
नहीं, उसका शुक्र से तो मैं हीरो ही रहा हूँ। टचवुड अभी जाकर मैंने कुछ करेक्टर्स किए हैं। एटी सिक्स से मैं लव लव एटी सिक्स इल्ज़ाम, झूठा इल्ज़ाम उसका टाइटल था, लेकिन और वो हाँ, वो अभी तक कैरी ऑन है <laughs> लाइफ में।
इल्ज़ाम। <laughs> अच्छा, झूठा इल्ज़ाम था। ओके ओके <laughs>
पॉलिटिक्स में आने के बाद वो ज़्यादा हो गया था।
अच्छा।
और फिर आई एटी सेवन में सिंदूर, मरते दम तक, खुदगर्ज, एटी एट में दरिया दिल, फिर एटी नाइन में स्वर्ग, नाइन्टी में हम, नाइन्टी वन में शोला और शबनम, नाइन्टी टू में, नाइन्टी टू में, सॉरी, नाइन्टी वन में जैसी करनी वैसी भरनी, नाइन्टी टू में शोला और शबनम, नाइन्टी थ्री में आंखें, नाइन्टी फोर में कुली नंबर वन, नाइन्टी फाइव में हीरो अपना साजन चले ससुराल, नाइन्टी सिक्स में हीरो नंबर वन, नाइन्टी सेवन में दीवाना मस्ताना, नाइन्टी एट में बड़े मियाँ छोटे मियाँ। तो लाइन में मुझे Hits मिली।
लाइन में जो Hits
या कभी ऐसा रहा, आ, मुझे मेरे दोस्तों ने हमेशा कहा कि Govinda, तुमने प्रेस के साथ में और जो फेम को साथ में जो तुमको तरीके से पेश आना चाहिए था, तुम उस तरीके से पेश नहीं आए। एंड पॉलिटिक्स में आने के बाद मैंने रियलाइज़ किया कि या आपके व्यापार से जुड़े हुए, आपके काम से जुड़े हुए कोई भी अंग को अगर आप नज़रअंदाज करते हैं तो वो खामी आप खुद में खुद पैदा करते हैं। तो now I have started doing it so so वो ठीक करना शुरू कर दिया है मैंने। तो लेट्स होप कि जो चीज़ें हुई हैं वो भी प्रदर्शित हो जाएंगी और जो चीज़ें हो रही हैं वो भी और जो आएंगी वो भी।
और आपने हर साल या हर दो साल में नया कंपटीशन देखा आपके सामने खड़ा है, अ, कैसा महसूस करते थे आप?
कंपटीशन तो मैंने देखा ही नहीं कभी। मुझे मैंने उस तरफ गौर भी नहीं किया। अगर मैं गौर करता तो मैं काम नहीं कर पाता। मेरी मदर ने मुझे बहुत अच्छी चीज़ कही कि उन्होंने कहा कि देखो, या तो जो मिला है उसकी तरफ तुम देख सकते हो, या तो लालच और उस तरफ देखकर तुम जो मिला है उसकी तरफ नज़रअंदाज कर दोगे। जलसी देखोगे तो वो तो सक्सेस से मिली है, तो मैं जलसी को देखूं कि मैं सक्सेस को देखूं? मैं जलसी नहीं देखूंगा। सक्सेसफुल हैं, अच्छे हैं, बुरे हैं, जो भी हैं, हम हैं सो हम हैं।
हमें <laughs> पहले पार्टनर, फिर लाइफ पार्टनर और अब सभी की नज़रें जमी हैं Do Knot Disturb पे। उम्मीदें बेशुमार है, आप क्या कहते हैं?
आ, मुझे ऐसा लगता है कि डेविड बहुत ही ईमानदारी से काम करने वाले व्यक्ति हैं। मुझे लगता है कि उसने बहुत सोच समझ के अच्छी एंटरटेनिंग फिल्म बनाई है। तो जैसे अगर आप देखें हसीना मान जाएगी में मेरा जो करेक्टर था, तो वो करेक्टर को हम लोगों ने पकड़ा था। एक्चुअली वो आ, ये अमृतसर में मैं गया था तो वहाँ पर मुझे वो मिला था, तो मैंने सोचा कि इसको मैं फिल्म में
<laughs>
तो ऐसे कोई कहीं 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 लोग मिल जाते हैं आपको, उनको ये पता नहीं होता कि उनमें क्या ख़ास है या क्या कुछ है ऐसा जिसको लोग बहुत गौर करें।
मिल जाते हैं, राइट।
तो ये मुझे मिल गया।
अच्छा, ये कैरेक्टर आपने कहीं ना कोई रियल लाइफ से इंस्पायर्ड है।
हाँ, मुझे मिला, ये मिला। एक मुझे बंदा मिला था जो बड़ा ही नॉर्मल, जैसे आप और हम चर्चा कर रहे हैं, लेकिन कोई अगर भयभीत उससे कुछ कुछ कह दे तो उसकी उसकी पूरी पर्सनालिटी जो है वो वो खींचती चली जाती थी। तो उसको पता नहीं होता था कि उसकी पर्सनालिटी पूरी खींच रही है, और जैसे ही वो निकल जाए भाई तो वो फिर से शेर बन जाए। तो I saw, मैंने बोला इसको कॉपी करता हूँ मैं, इसको पकड़ता हूँ, जनता इसको पसंद करेगी। तो I felt
You know but कई लोगों का मानना है कि आपका जो परफॉर्मेंस लेवल है वो David Dhawan की फिल्मों में सबसे ऑप्टिमम, सबसे बेहतर होता है।
क्या है, डेविड की फिल्म जो है उसमें वो मौके भी देता है मुझे। हीरो नंबर वन में पांच रील में बैकग्राउंड ही नहीं है। अगर आप सोचें तो आप बोलें कि ये कैसे मुमकिन है या कैसे हो सकता है। तो जब हमने फिल्म देखी तो मुझे लगा कि ये बैकग्राउंड म्यूज़िक जो जो कर रहा है इन्होंने बड़ा इमोशनल, उनको ऐसा लगा कि वो सोशल फिल्म <laughs> कर रहे हैं। मैंने कहा ये एंटरटेनिंग है, ये सोशल नहीं है भैया। तो उन्होंने कहा, वासु ने कहा अब तो हम म्यूज़िक कुछ कर नहीं सकते। लेकिन David has so much of trust in me कि ये झूठ नहीं कहेगा काम से ईमानदारी जो है वो एक तरीका है कि जो मुझे किरदार आपने दे दिया, जो मैं रोल कर रहा हूँ, तो भैया ये ऐसा होना चाहिए और ये फिल्म ऐसी होनी, तो उसने वो पांचों रील में यहाँ है ही नहीं कुछ, सिर्फ डायलॉग चलते हैं और फिल्म सुपर हिट है।
सुपर हिट है, यस,
आज तक किसी ने ये पकड़ा भी नहीं, कहा भी नहीं किसी ने।
सही बात।
तो इस हद तक जब डायरेक्टर्स और एक्टर मिले हुए होते हैं तो ऐसे ही आती हैं फिर लाइन में Hits. आई थिंक उसको उसका प्यार और उसका ट्रस्ट जो है, यकीन जो है मुझमें, आई थिंक वो है। नॉर्मली लिखा है भाई कहाँ जा रहे हो, मैं क्या जा रहे हो भाई, ऐसे हो जाता है। <laughs> तो ऐसे लोग मिलते हैं दुनिया में, मिलते हैं ऐसे लोग। डेविड को उसमें यकीन है कि ये करेगा तो तो दैट्स हिज.
साजन चले ससुराल में आप एक आदमी थे जिनकी शादी भी हो गई है और एक बाहर भी रोमांस चल रहा है।
हाँ हाँ, मतलब कि वो
हाँ, एक ट्रायंगल था, इस ये भी एक ट्रायंगल है और अन्य फिल्मों में भी।
डेविड को बड़ी खुशी होती है, खुद की मर्जी निकालता रहता है।
<laughs> अच्छा,
उनका वो मसाला जो है वो वही है।
वही है। ओके, डेविड को आपने शुरुआत से देखा है, उनकी पहली फिल्म बतौर डायरेक्टर ताकतवर से लेकर अब Do Knot Disturb तक आप तकरीबन हर फिल्म का आप अहम हिस्सा रहे हैं। एज अ स्टोरी टेलर आपको लगता है David Dhawan आज की तारीख में उन फिल्मों के या पिछली कई फिल्मों के मुकाबले सिर्फ बेहतर ही हुए हैं?
समझदार आदमी है और उसके औहदों में चलना जानता है, दायरों में रहता है, ज़्यादा उलझता नहीं है, खुद की खुशी खुद की सक्सेस से ताल्लुक़ रखता है। और इतना सब करने के बाद, इतने सालों से सक्सेस देने के बाद, बहुत ही वर्कर है वो। ही इज़ नॉट कि आपको नहीं ऐसा लगेगा, तैश में रहता है लेकिन ऐसा नहीं लगेगा कि ये कोई मालिक आ गया है या इससे डरो भैया, ऐसा नहीं लगेगा। He is normal. That's I think he is so successful for years and years.
ये टाइटल क्यों, Do Knot Disturb, ये क्यों?
सच्ची बताऊं, मैं इन सब लफड़ों में आता नहीं हूँ।
<laughs> इस बार नंबर वन टैग नहीं है आपका।
इन सब झगड़, ये झगड़ों में नहीं आता। ये पॉलिटिक्स ने मुझे दिया है।
ओके।
यहाँ ये मीटिंग क्यों है, इस स्ट्रीट पे ये क्या हो रहा है, वहाँ पे उस मंच पे ये क्या कह रहा है, मैं इन सबसे बाहर आ गया हूँ। <laughs> मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि भैया आप कामयाब हैं, आप कामयाब हैं, आप कामयाब हैं, हम भी हैं। आप काम कर रहे हैं, आप काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, हम हैं। वो जो किरदार निभा रहा है वो उस किरदार की दिक्कत है, <laughs> हमारी दिक्कत नहीं है। तो मैंने डेविड से सवाल नहीं पूछे।
ओके,
हाँ, कोई सवाल नहीं। ये काम है चलो करो, वो काम है चलो आ जाओ करो। Let's work, let's not stop the work. हमको कहाँ ये सब देखना है कि एक कभी कभी ऐसा होता है, लोग आते हैं, भाई Govinda जी आपने मेरे गांव के नाम क्यों लिया है? <laughs> मतलब भैया मुझे नहीं पता आपके गांव का नाम क्या है, आप मुझे कौन सी फिल्म का चर्चा कर रहे हैं बताएंगे ज़रा। <laughs> नहीं नहीं आपने कुछ कहा मुझे बहुत खराब लगा। मैं बोला भाई साहब गलती हो गई लेकिन मुझे नहीं पता। तो some few people have habit to get into thing and they get stuck into that thing, that is wrong. I think वो गलत है। कला कला की दृष्टि से देखना चाहिए।
You know David जी ने मुझे कुछ रोज़ पहले एक बहुत इंटरेस्टिंग बात कही। वो कहते हैं, मैंने ऐसी बात बात में आपकी और रितेश की ऑन स्क्रीन ट्यूनिंग के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा ये बड़े मियाँ छोटे मियाँ हैं।
नहीं नहीं, मैं बड़े मियाँ से तो मैं किसी को नहीं मिला सकता। आ, वो विभूति हैं देश की, आ, और जो देश में चंद विभूतियाँ हैं वो रेयर हैं और वो रह रही हैं, और ये कोई साधारण नहीं है। आ, मैं इस चीज़ से बाहर निकल के नॉर्मल जीवन, नॉर्मल ज़िंदगी के में अच्छे लोग जो काम करते हैं, तो I feel मैं I am into right age now where I am doing films with all the youngsters, and uh, if they get uh, success and if I get a success with them, uh, it's a it's a very uh, very healthy uh, atmosphere.
Generally आपको लोग एसोसिएट करते हैं कॉमेडी फिल्मों से, और आपने कई बेहतरीन कॉमेडी फिल्में की हैं और आपको बहुत पसंद भी किया जाता है, पर कहीं ना कहीं इस सिक्के का अगला पहलू भी ये है कि आपको नहीं लगता आप कहीं ना कहीं आप स्टेगनेट हो गए हैं एक ही प्रकार के रोल्स करते करते।
नहीं ना, मैं तो कह रहा हूँ ना Taran, मैं Taran जी, मैं I am very surprised कि मुझे सब रोमांटिक फिल्में मिली हैं।
एक फिल्म का मैं जिक्र करना चाहूँगा जो आपने David Dhawan के साथ की थी और जो बहुत ही उम्दा फिल्म थी, स्वर्ग।
जी, वो मेरी बहुत पसंदीदा है फिल्म।
इमोशनल फिल्म थी
देखिए वो भी जो सोशल फिल्म थी वो, और उसका जो स्रोत था मूल, वो प्रेम था।
हाँ जी।
मालिक और उसके नौकर के में जो एक भक्ति होती है, वो स्रोत था उसका।
हाँ जी।
और उसको लेकर वो बड़ा आदमी बन जाता है, वो खुद सेठिया हो जाता है। तो वो जो उसने डेविड ने जिस तरह से पेश किया था, वेरी स्वीट it was. और हीरोइज्म भी था उसमें, कॉमेडी भी थी उसमें, सब कुछ था।
मैं आपसे यही पूछना चाहूँगा कि जब आपने इसने ऐसे इमोशनल रोल्स भी किए हैं पर बहुत नहीं किए, आप कॉमेडी रोल्स में शायद कहीं ना कहीं बंद के रह गए, एक इमेज का शिकार बन के रह गए।
अच्छा हुआ वो, अगर आप देखें तो उसका एक इतिहास है। अब 1994 से ही शुरू हुआ, तो 2004 तो, तो 10 साल तो ये पूरे पूरे सक्सेसफुल रहे।
हाँ जी।
जोड़ी नंबर वन आई लास्ट में, और पूरे के पूरे टेन इयर्स उसकी एक वो है।
हाँ जी।
हो सकता है कि वो इमोशनल और उस तरह की जो फिल्में जो मैं कर रहा था उस टाइम पे, वो इतना सक्सेसफुल मेंटेन नहीं रहता। और इससे जो रिलैक्सेशन रही मेरे पूरे सिस्टम में, पर्सनालिटी में, काम भी किया, एंजॉय भी किया, मस्ती भी की, हंसे खेले भी, और जिसने देखा उन्होंने भी एंजॉय किया। अब अगर आप देखें तो पूरे कंट्री में जो फिल्में बन रही हैं
वही बन रही है।
ये जी और हाँ पहले ये होता था कि ये कॉमेडी फ़िल्म इसको क्या अवार्ड देना, अब ये है कि चार कॉमेडी है, इसमें से किसी बेस्ट कॉमेडी कौन है उसको अवार्ड दो।
हर एक्टर के करियर वैसे बन गए हैं कि कॉमेडी फ़िल्में करनी है। सही।
तो इतना बदल गया है which is very good I think I think serious cinema भी होना चाहिए रोमांटिक भी होना चाहिए हर तरह के सिनेमा होने चाहिए लेकिन uh, जो वर्क आपको मिलता है उसमें आप बेस्ट काम करके दीजिए। एंड uh, माहौल ही पूरा अब ऐसा हो गया है विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग
एक आप एक अहम फ़िल्म का हिस्सा हैं जो रिलीज़ होने वाली है। I know it's too early to talk about this but मैं जानना चाहूँगा आपके विचार उस फ़िल्म मेकर के बारे में मणिरत्नम जिनके साथ आप उनकी आने वाली फ़िल्म रावणा कर रहे हैं। कैसा अनुभव रहा उनके साथ काम?
बहुत बढ़िया। वो स्कूल है उनका खुद का और तौर तरीके हैं और वो जो पूरा उन, उनका जो उनके स्कूल की पकड़ है बहुत ही मुझे लगता है कि समय पाबंद है। जिस तरीके से वो काम करते हैं वो बहुत ही गहरा और सुलझा हुआ काम करते हैं। किरदारों के ऊपर भी क्योंकि एज एन आर्टिस्ट अच्छी आर्ट की समझ होने की वजह से उनके फ्रेम माइंड में होता है कि मैं इस तरह से इस किरदार को पेश करूँगा। वो अगर आप अच्छा भी करके दिखाएँ तो ही accepts and that means ऐसा भी नहीं है कि उनके इंटेलिजेंस का आप पे दबाव है। और मैं तो उस फ़िल्म में सिर्फ़ चार सीन, मुझे लगता है चार चार पाँच सीन करने गया था मैं उस फ़िल्म में। प्यार से मैंने फ़िल्म की थी क्योंकि मैंने सोचा था कि चलो अच्छा वर्ग है अच्छा पूरी कास्टिंग है और काम किया जाए, चलिए। तो वो होते होते थोड़ा बढ़ गया और तो वो I think I have enjoyed whatever I have done with him and it's it's he is he is a brilliant director. The way he makes you act, the way he creates the atmosphere, he takes you in that. वो उस दुनिया में आपको दिखाते हैं कि भैया ये देखिए ये ऐसा है रंग।
पर आपकी परफॉर्मेंस आपको लगता है इस फ़िल्म में स्पेशल होगी?
Taran जी मैं ऐसे सोच के नहीं काम कर रहा हूँ, मैं सिर्फ नॉर्मल काम किए जा रहा हूँ और आ, मैं ये सोच के कर रहा हूँ कि मैं उनके साथ काम कर रहा हूँ, यही खूबसूरत <laughs> चीज़ है। आ, आ, उसका प्रेशर मैं बोझ लेने में मैं यकीन नहीं रखता। आ, सादगी से जो होगा सो होगा,
सो होगा।
मुझे ऐसा लगता है कि वही बेटर रहेगा।
राइट ओके मैंने हाल ही में पढ़ा है कि पार्टनर का जो सीक्वल बनने वाला है जिसका बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा है आप और सलमान खान को दोबारा साथ में देखना David Dhawan के छत्र छाया निर्देशन में। बट मैंने सुना है कि आपको और सलमान दोनों को स्क्रिप्ट पसंद नहीं आई है सही है?
हाँ, वो दोबारा की आ, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। बात यह है कि मेरी और सलमान की जो सोच है, तौर तरीके जो हैं, चाहत जो है, आ, हमारा नेचर जो है काफ़ी हद तक हाँ उसकी दुनिया में उसका और मेरी दुनिया में मेरा अलग अलग हीरो होने के बावजूद मिलता है। तो जब ये चर्चा हुआ तो ये हुआ कि it's not going about partner and अगर पार्टनर के बाद में ये फिल्म आनी है तो something we must do something which is which is so pleasant new. लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि आप लोग मिलके क्या कह रहे हो, क्या कर रहे हो और क्या एंटरटेनिंग चीज़ होने वाली है, और इंतज़ार है। अच्छा है, वो इंतज़ार जो है वो फिर जाग गया। तो I think David is looking after it and it's very good that David David and Sohail भाई दे अंडरस्टैंड it. उस घर में मुझे ज़्यादा चर्चा नहीं करना, आ, नहीं मुझे नहीं कुछ, मुझे आ, और मैं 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 हाँ मैं खुल के कह भी देता हूँ, they allow me to do so.
इतना फेथ है, कंफर्ट लेवल है।
So I think yeah and I think after twenty eighth of this इंशाल्लाह will meet and will talk.
वाह, Okay, आपकी बेटी फिल्मों में आ रही है अभी नर्मदा।
जी, मुझे मैंने नहीं सोचा था कि वो फिल्मों में आएंगी, लेकिन मुझे बड़ी खुशी हुई क्योंकि हर वो व्यक्ति जो माता पिता की सुनता है, पता नहीं क्यों मुझे मेरे वर्ग का लगता है। It was very important for me to कि मैं इसको राइट टाइम पे कहूँ कि हाँ तुम ये करो। तो जैसे उसने मुझसे कहा कि मैंने बोला हाँ चलो इसमें ये आ, मैं अगर ये इसको इस सोच को ताकत देता हूँ तो उससे उसकी पर्सनालिटी जो है वो उभरेगी और वो अच्छा काम कर पाएगी। तो उसको फ़ायदा हुआ और उसने जो जो मैंने कहा उसने <laughs> इतना सुना कि मुझे ऐसा लगा कि भैया ये तो this is something very good. और अगर आप देखें, अगर आप नेक्स्ट टाइम जब हम लोग आपके साथ में सब फैमिली के साथ कभी इंटरव्यू कर रहे होंगे तो आप देखेंगे कि आपको सबके चेहरे ऑलमोस्ट एक जैसे लगने लगेंगे, क्योंकि सबके तौर तरीके एक हैं, सबकी सोच एक है, सबको सबके तर, चलने का तरीका, समझने का तरीका, व्यवहार का तरीका एक होता जा रहा है, which is very good.
एक है, राइट, Very true. तो आप लॉन्च करेंगे उनके करियर के बारे में कुछ बताएं या
I think she she will start with something some जैसे मैं अभी आया तो मैंने सब टॉप डायरेक्टर्स के साथ काम किया, टॉप प्रोड्यूसर्स के साथ काम किया, तो उसी तरह से उसको स्टार्ट कराएंगे क्योंकि वो अपनी फिल्म के बारे में सोचते हैं, समझते हैं, वो खुद पब्लिसिटी ज़्यादा करते हैं। बहुत सा बोझ आर्टिस्ट का जो है वो होता ही नहीं है, उसको जाकर सिर्फ खुद का काम अच्छा करना है। तो you give yourself into right hand and they will create a right future for you.
Okay, हमारी कॉन्वर्सेशन में एक शब्द का बार बार जिक्र निकला है, पॉलिटिक्स। तो क्या पॉलिटिक्स अब दोबारा करेंगे या पॉलिटिक्स को आपने बाय बाय कह दिया है?
मैं पॉलिटिक्स को इस बार उस बार ऐसे मैं मानता नहीं हूँ, मैं दोबारा वगैरह मैं मानता नहीं हूँ। मैं ये मानता हूँ कि पॉलिटिक्स में आप जाए या ना जाए, पॉलिटिक्स आप में होता है, वो घर से ही शुरू हो जाता है। <laughs> वो आप उधर पहुँचे ना पहुँचे, वो आप तक पहुँच ही जाता है।
लोगों को ये समझना होता है कि भैया हम हैं इसमें, अब इसको किस तरीके से हम संभालते हैं, that's the way.
Govinda, David Dhawan और वाशु भगनानी जब भी साथ आए हैं, कामयाबी, यस, सक्सेस मिली।
सक्सेस मिली है, चाहे कुली नंबर वन हो, बड़े मियाँ छोटे मियाँ हो, हीरो नंबर वन हो, या अभी Do Knot Disturb आ रही है, यस, ये ये सच है कि सक्सेस मिली है।
हीरो नंबर वन हो, राइट, ये सच है,
अब अब यही है कि जब सक्सेस मिलती है तो उस वर्ग को और किस तरह से उसको इस्टेब्लिश करना चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी।
मैं इसी पे दबाव और वज़न मैं सोच रहा हूँ कि रह के आपको उसकी सफलताओं में निर्विघ्न सफलता मिले, उस पे मेरा दबाव है।
हम्म। आपको लगता है कि इस बार भी कामयाबी डेफिनेटली आपके साथ होगी?
जी, कामयाब के साथ साथ कामयाब चीज़ को लेकर आगे चलना बड़ा महत्वपूर्ण होता है। उसे याद दिलाते रहना भी एक कामयाब तरीका है। वो मुझे लगता है कि उस पर जोर देना चाहिए।